दोस्तों, क्या arvind kejriwal ने जेल में होकर भी नहले पर दहला कर दिया है? क्या arvind kejriwal की गिरफ्तारी bhartiya janta party की गले की हड्डी बन जाएगी? क्या भाजपा को इसका नुकसान उठाना पड़ेगा दोस्तों? क्योंकि arvind kejriwal जेल से सरकार चला रहे हैं और जेल से वो खुलासे कर रहे हैं जो कि चौंकाने वाले हैं दोस्तों। ED को लेकर दोबारा एक खुलासा किया गया है और ये खुलासा arvind kejriwal के जरिए ही हुआ है। जरिए मैं इसलिए बोल रही हूं क्योंकि सुनीता Kejriwal, जो कि arvind kejriwal की पत्नी है, उन्होंने फिर से प्रेस कॉन्फ्रेंस की दोस्तों, और न सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है बल्कि arvind kejriwal को लेकर भी बहुत बड़ी बात कही है, साथ ही ED को लेकर भी उन्होंने बहुत बड़ा खुलासा कर दिया है। क्या ED को arvind kejriwal से माफी मांगनी पड़ेगी? क्या arvind kejriwal आने वाले दिनों में, आने वाले कुछ घंटों में कुछ ऐसा खुलासा करने वाले हैं जो कि ED को भारी पड़ जाएगा? ऐसे तमाम सवालों के जवाब इस खबर में आपको दूंगी, आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं दी कंटाप। दोस्तों, arvind kejriwal की गिरफ्तारी जब से हुई है, bhartiya janta party बहुत बुरी तरीके से घिरी हुई है। आप लगातार ऐसे कई वीडियोस देख रहे होंगे, हो सकता है आपने देखे हो, हो सकता है कईयों ने नहीं देखे हो। मैं बताना चाहूंगी, कई ऐसे वीडियोस SOCIAL MEDIA surface पर वायरल हो रहे हैं जिसमें लोगों से पूछा जा रहा है, दिल्ली की जनता से पूछा जा रहा है कि arvind kejriwal की गिरफ्तारी को वो कैसे देखते हैं। लोगों का रिस्पॉन्स सीधा सा है कि arvind kejriwal को गिरफ्तार करके इन लोगों ने सिर्फ अपना नुकसान नहीं किया है बल्कि दिल्ली की जनता का भी नुकसान कर दिया है। क्योंकि पहली बात तो कि दिल्ली के, के, अ, मुख्यमंत्री की कुर्सी खाली पड़ी है, दूसरी बात ये काम में बाधाएं आ रही हैं, बावजूद इसके arvind kejriwal जेल से जो सरकार चला रहे हैं दोस्तों, उसका एक अलग इंपैक्ट लोगों के दिमाग पर पड़ रहा है। उसके बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए सुनीता, अ, Kejriwal ने दोबारा से क्या खुलासा किया। इससे पहले भी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुकी हैं, दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और arvind kejriwal का संदेश उन्होंने दिया है। क्या कुछ कहा है आपकी स्क्रीन पर इस वक्त मैं वो खबर आपको दिखा रही हूं दोस्तों। उन्होंने कहा है कि 28 तारीख यानी 28 मार्च को यह पता चल जाएगा कि कथित शराब घोटाला, तथाकथित शराब घोटाला जिसका आरोप arvind kejriwal समेत तमाम नेताओं पर लगाया जा रहा है, उसका जो कथित तौर पर पैसा था वो आखिर गया कहां है, इस बात का खुलासा 28 तारीख को arvind kejriwal कोर्ट में करेंगे, ये कहा है सुनीता Kejriwal ने दोस्तों, जो कि पत्नी है arvind kejriwal की। क्या कुछ कहा है उन्होंने, मैं आपको बना, बताना चाहूंगी। देखिए, सुनीता Kejriwal ने ये कहा कि arvind kejriwal 28 मार्च को पूरे देश को बताएँगे कि इस कथित शराब घोटाले का पैसा कहां गया। साथ ही वो ये भी कहती हैं कि इस तथाकथित शराब घोटाले की जांच में ED ने पिछले दो साल में 250 से ज्यादा यानी 250 से भी ज्यादा छापेमारी की, लेकिन एक में भी कोई किसी भी जगह किसी भी छापेमारी में पैसा निकलकर बाहर नहीं आया। arvind kejriwal इस तथाकथित शराब घोटाले का पैसा ढूंढ रहे हैं, अभी तक किसी भी छापेमारी में एक भी पैसा नहीं मिला है। ED ने मनीष सिसोदिया के यहाँ छापेमारी की, संजय सिंह के यहाँ छापेमारी की, लेकिन एक भी पैसा नहीं मिला। वो ये भी कहती हैं कि ED ने हमारे यहाँ छापेमारी जो की उसे मात्र पिछहत्तर हजार रुपए मिले, तो इस घोटाले का पैसा कहाँ है? arvind kejriwal ने आगे ये भी कहा कि वो इसका खुलासा 28 मार्च को कोर्ट के सामने करेंगे, सारे देश को सच बताएँगे कि इस तथाकथित शराब घोटाले का पैसा कहाँ है, इसका सबूत भी दिया जाएगा। इसका सबूत भी देने की बात जो है arvind kejriwal की तरफ से सुनीता Kejriwal ने, जो कि उनकी पत्नी है, उन्होंने किया है दोस्तों। उन्होंने उन्होंने कहा है, खबर जो है कहती है कि हमारे घर से सिर्फ तिहत्तर हजार रुपए बरामद किए गए, सुनीता Kejriwal ने यह कहा। उन्होंने देखिए ये भी कहा कि arvind kejriwal जेल में है लेकिन वो आपके साथ हैं, दिल्ली के लोगों के लिए चिंतित हैं। हम पूछना चाहते हैं शराब घोटाले का पैसा कहाँ गया, छापे में एक भी पैसा नहीं मिला, हमें पैसे का सबूत दिया जाए, पैसे का सबूत क्यों नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि Kejriwal सच्चे देशभक्त इंसान है। उन्होंने ये कहा कि दो दिन पहले arvind kejriwal ने दिल्ली में पानी और सीवरेज समस्याओं के संबंध में जल मंत्री आतिशी को एक पत्र भेजा था, केंद्र सरकार ने उनके खिलाफ केस दर्ज कर दिया। क्या दिल्ली को बर्बाद करना चाहते हैं? क्या वे चाहते हैं कि दिल्ली के लोग समस्याओं से जूझते रहें? इससे arvind kejriwal को बहुत पीड़ा हुई है। तो ये जो घोटाला, तथाकथित घोटाला हुआ, इसमें एक के बाद एक aamadmiparty के नेता जेल जाते रहे और संयोग की बात देखिए, सबको ED ने गिरफ्तार किया। दोस्तों, आप सबसे जरूरी बात यहां ये देखिए कि arvind kejriwal की जो छवि है इस पूरे मामले की वजह से वो कैसी बनती चली जा रही है। इसलिए मैंने शुरुआत में कहा, सवाल किया कि क्या bhartiya janta party या फिर तमाम केंद्रीय एजेंसियों ने Kejriwal की गिरफ्तारी करके भाजपा का खेल बिगाड़ दिया है? क्या भाजपा ने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है? ऐसे तमाम तरीके के सवाल इस वक्त उठाए जा रहे हैं। उन सवालों के पीछे की वजह यह है दोस्तों कि कोई भी आज तक के इतिहास में देखिए दो, दो बड़ी चीजें नहीं हुई थी। पहली ये कि सिटिंग चीफ मिनिस्टर को गिरफ्तार किया गया और दूसरी ये कि जेल से कोई चीफ मिनिस्टर सरकार चला रहा है। कानूनी तौर पर arvind kejriwal को रोका नहीं जा सकता, ये करने से कोई नहीं रोक सकता। कानून उनको ये अधिकार देता है कि वो जेल से सरकार चलाएं। जब तक उपराज्यपाल दिल्ली के उपराज्यपाल इस पूरे मामले पर कुछ नहीं करते, कुछ नहीं कहते, तब तक ये पूरा मामला ऐसे ही चलता रहेगा, अरविंद Kejriwal जेल से सरकार चलाते रहेंगे। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि bhartiya janta party ने उपराज्यपाल को इंसिस्ट किया है कि अरविंद Kejriwal को जेल से सरकार चलाने से रोका जाए, और उपराज्यपाल ने दिल्ली की जनता को आश्वस्त किया है कि वो अरविंद Kejriwal को जेल से सरकार नहीं चलाने देंगे। ऐसा bjp के नेताओं का दावा है। दोस्तों, bjp के नेता प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, सड़क पर उतरे हुए हैं, अरविंद Kejriwal का इस्तीफा मांग रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके कुछ नहीं हो पा रहा है। देखिए, गिरफ्तारी बेशक हुई है, सबूत अभी तक कुछ नहीं मिला है। अगर मैं इस पूरे मामले में दोस्तों एक कॉलम की बात करूं, आ, वो पूरा जो कॉलम है वो अभय कुमार दुबे जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं उनके द्वारा ये कॉलम लिखा गया है और उसमें काफी ऐसी जानकारियों पर आ, फोकस किया गया है जो जानकारियां हो सकता है आप तक ना पहुंची हो, तो मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश वो करूंगी। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त वो कॉलम है, दैनिक भास्कर के लिए उन्होंने कॉलम लिखा है। इसमें वो तमाम जानकारी है दोस्तों जो आपको थोड़ी इस पूरे मामले की कानूनी समझ में बढ़ोतरी के लिए मददगार साबित होगी। खबर कहती है कि भारत की राजनीति में दो काम पहले कभी नहीं हुए, किसी सिटिंग चीफ मिनिस्टर को गिरफ्तार नहीं किया गया, दूसरा जेल से सरकार नहीं चली, लेकिन अब दोनों हो रहे हैं मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal की आ, आ, पूरे केस में। तो देखिए, पहले ही कानूनी रूप से Kejriwal को हिरासत से सरकार चलाने से रोका नहीं जा सकता है, व्यवहारिक रूप से ये संभव नजर नहीं आता। कोई भी अभी अभी तक आप देखिए कि झारखंड में भी ऐसा ही हुआ। वर्तमान में जो इस वक्त पूर्व चीफ मिनिस्टर हो चुके हैं हेमंत सोरेन, उनको गिरफ्तार किया गया, लेकिन उन्होंने समय रहते पूरे सरकार में फेरबदल किया। दोस्तों, उनको मालूम था कि उनकी गिरफ्तारी होने वाली है, उनको गिरफ्तार किया गया, लेकिन फिर नया मुख्यमंत्री चुना गया। पहले उन, उन्होंने इस्तीफा दिया या उनसे इस्तीफा लिया गया, उसके बाद सारी चीजें हुई है। दोस्तों, यहाँ पर अभी तक अरविंद Kejriwal ने इस्तीफा नहीं दिया है अपने पद से, वो अभी भी दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, जेल में हैं। उनका कहना है मेरा शरीर जेल में है लेकिन मैं दिल्ली की जनता के साथ हूं। हालांकि bhartiya janta party से ढोंग बता रही है और बाकी चीजें हो रही है, सियासत जो है वो अपनी जगह है दोस्तों, लेकिन जो हो रहा है आप जरा इसको समझिए। तो देखिए, कानून की अगर बात करेंगे, कानून के अनुच्छेद 45 के तहत जमानत मिलने की संभावना न के बराबर हो जाती है उनको। इस परिस्थिति का सामना करने के लिए पहले से ही पूरी तैयारी कहीं ना कहीं Kejriwal ने कर ली। कैसे? उनको पहला समन भेजा गया था दोस्तों, पहले समन से लेकर नौवें समन तक अरविंद Kejriwal यही कहते रहे लगातार कि ED जानबूझकर उनको गिरफ्तार करना चाहती है। तमाम जितने चैनल्स हैं उनके इंटरव्यूज में जाकर अरविंद Kejriwal ने बार-बार इस बात को दोहराया कि ED जिस बिना पर उनको गिरफ्तार करना चाहती है, असल में वो बिना है ही नहीं, उनके पास सबूत है ही नहीं।
उन्होंने अपनी जो रिपोर्ट दी है उसमें रिपोर्ट में किसी तरीके का कोई जिक्र है ही नहीं, तो आप किस बिना पर मुझसे पूछताछ करना चाह रहे हैं? और ये मामला अभी भी अदालत में लंबित है दोस्तों। इस मामले पर अभी भी ED को हरी झंडी नहीं मिली है कोर्ट की तरफ से। उस पूरे मामले पर सुनवाई होने वाली है 22 अप्रैल को। 22 अप्रैल को देखिए सुनवाई होगी और पता चलेगा कि ED जो कह रही है कि वो इस पूरे मामले में हरी झंडी चाहती है, वो मिलेगी कि नहीं मिलेगी। कोर्ट ने अभी तक ये नहीं माना कि arvind kejriwal के पास, arvind kejriwal के खिलाफ सबूत है या फिर नहीं है। देखिए, खबर कहती है कि हाईकोर्ट ने 22 अप्रैल की तारीख डाल दी थी। ED पेचीदगी में फंस गई क्योंकि अदालत फाइल देखकर किसी ऐसे नतीजे पर पहुंच सकती थी जो ED के लिए मुफीद ना होता। ED की बात भी नहीं मानी गई, Kejriwal की बात पर विचार करने के काबिल नहीं है ऐसा भी नहीं माना गया। ED से पूछा कि अगर Kejriwal के खिलाफ इतने सबूत हैं तो आपने अभी तक उन्हें पकड़ा क्यों नहीं, जरा फाइल तो दिखाइए कि उनके खिलाफ क्या प्रमाण है। ये बात जो है पूछी गई थी ED से। लेकिन कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है ED को हरी झंडी नहीं मिली थी दोस्तों। तो आनन फानन में इतना बड़ा फैसला लिया गया और ED ने जो है arvind kejriwal की गिरफ्तारी कर ली। जेल से सरकार अभी तक तो चलाने दी जा रही है, लेकिन कितने दिन तक चलाने दी जाएगी देखने का विषय होगा। लेकिन ये मामले को और ज्यादा गंभीर बनाएगा अगर आप गौर से देखेंगे तो, क्योंकि जैसा मैंने कहा कुछ समय में दोस्तों जिस तरीके से लगातार गिरफ्तारियां हुई है विपक्षी नेताओं की, arvind kejriwal की गिरफ्तारी एकाएक होने के बाद उन तमाम विपक्षी नेताओं की लंबी फहरिस्त भी जनता के सामने है और जनता उस पर नजर टिकाए बैठी है कि आखिर हो क्या रहा है। सिर्फ और सिर्फ विपक्षी नेताओं की गिरफ्तारी क्यों, सिर्फ और सिर्फ विपक्षी नेताओं के खिलाफ ED और सीबीआई या इनकम टैक्स की पूछताछ क्यों, ऐसे तमाम सवाल इस वक्त जनता की नजर के सामने हैं जो कि उठाए जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि फिलहाल arvind kejriwal की गिरफ्तारी एक हॉट टॉपिक बन चुका है और पूरे देश में नहीं पूरी दुनिया में इस बात की चर्चा हो रही है कि arvind kejriwal को कानूनी तौर पर अब उनके साथ न्याय होना चाहिए। जो किया गया है वो गलत किया गया है, सही नहीं है। दोस्तों, जो कुछ मैंने इस खबर में आपको बताया, आप उससे कितना इत्तेफाक, आप उस, उससे कितना सहमत हैं, कितना नहीं, ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।